Subscribe कीजिए technical show time YouTube channel को, साथ ही दबाइए बेल के आइकॉन को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले।
Hello friends, welcome back to the channel technical show time. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक डिजिटल ऑडियो कन्वर्टर की। इसको digital to analog audio converter या digital to R C A audio converter भी बोला जाता है। ये डिवाइस बहुत ही छोटी सी है, बहुत ही यूजफुल है। अगर हमारे पास में कोई फुल एच डी टीवी है या फोर के एल ई डी टीवी है तो हमारी ये डिवाइस बहुत काम की होती है। इस डिवाइस का क्या यूज़ है, कैसे ये डिवाइस वर्क करती है, ये वाकई में ये डिवाइस यूजफुल है या नहीं है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस डिवाइस का यूज़ के बारे में अगर हम बात करें तो उसके लिए हमें समझना होगा कि जो आजकल लेटेस्ट टीवी आ रहे हैं, फोर के टीवी या four full H D T V जो मार्केट में आजकल मिल रहे हैं, उसमें जो साउंड आउटपुट नहीं दिया होता है। जो पहले के पहले जो साउंड आउटपुट आता था three point five M M jack दे दिया या आर सी ए आउटपुट वहाँ पर दे दिया, तो वहाँ पर हम एक्सटर्नल स्पीकर जो थे कनेक्ट कर सकते थे। जैसे कि जो आजकल मार्केट में नॉर्मल से स्पीकर मिल जाते हैं, आई ball, F N D, creative, Zebronics, इस तरह के जो स्पीकर आते हैं वो हम पहले के टीवी में कनेक्ट कर पाते थे। लेकिन अब वो इन टीवी में कनेक्ट नहीं हो पाते हैं क्योंकि इन इसमें जो है sound output three point five M M jack या आर सी ए आउटपुट साउंड के लिए नहीं दिया गया होता, तो कोई भी आप इसमें एक्सटर्नल स्पीकर कनेक्ट नहीं कर पाते। इसमें headphone भी हम कनेक्ट नहीं कर सकते। उसके लिए क्या होता है कि अब उसमें डिजिटल ऑडियो आउटपुट दिया गया है। अगर बड़ा टीवी है हमारे पास में और हमें थिएटर एक्सपीरियंस उसके साथ में लेना है तो हमारे उसके साथ में जो है एक्सटर्नल स्पीकर कनेक्ट होना ज़रूरी है, क्योंकि जो इंटरनल स्पीकर होते हैं टीवी के वो इतने ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होते हैं जो थिएटर हमें थिएटर मैक्स का जो साउंड वो दे पाएँ। तो फ्रेंड्स, उसके लिए हमें ये डिवाइस काम करती है। या अगर आपको कोई एक्सटर्नल स्पीकर कनेक्ट करना भी है तो उसमें जो महंगे साउंड बार आते हैं, जो नाइन थाउजेंड टेन थाउजेंड के साउंड बार आते हैं, वो आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसमें डिजिटल ऑडियो आउटपुट दिया गया होता है या H D M I A R C output दिया गया होता है। लेकिन अगर हमारे पास में कोई ओल्ड स्पीकर सिस्टम रखे हुए हैं, जैसे कि ये मेरे पास में एक स्पीकर इंटेक्स का है और जो है मेरे पास में एक ये आई बॉल का स्पीकर भी है। तो फ्रेंड्स, इन स्पीकर को मैं इस टीवी में कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि इस टीवी के बैक साइड में जो है ऑडियो आउटपुट नहीं दिया गया है, डिजिटल ऑडियो आउटपुट दिया गया है, जो कि मेरे इन जो पुराने स्पीकर हैं इसमें उस तरह का जो है जैक नहीं दिया गया है कि मैं इन्हें टीवी के साथ में कनेक्ट कर सकूं। तो फ्रेंड्स, उसके लिए ये डिवाइस का सॉल्यूशन आ गया है। तो इसको digital to analog audio converter बोलते हैं। मैं आपको बता देता हूं कि बॉक्स में क्या क्या दिया गया है। तो फ्रेंड्स, इसके साथ में फाइव वोल्ट का ये अडेप्टर दिया गया है, यूजर मैनुअल दिया गया है और फिर ये एक डिवाइस यहाँ पर दी गई है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है फाइव वोल्ट का अडेप्टर दिया गया है, तो इसको साथ में आप कनेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर हम अपने स्पीकर कनेक्ट कर सकते हैं, जो भी नॉर्मल स्पीकर है। और यहाँ पर जो है डिजिटल ऑडियो इनपुट दिया गया है, तो हम टीवी के साथ में इसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस डिवाइस को दोस्तों टीवी से कनेक्ट करने के लिए हमें एक इस टाइप की डिजिटल ऑप्टिकल केबल चाहिए होती है, जिसको जिसका टीवी के पीछे जो है आउटपुट दिया गया होता है और यहाँ पर जो है इनपुट दिया गया होता है। तो इस तरह की ये केबल आप देख सकते हैं, डिजिटल ऑडियो आउटपुट होती है। तो दोस्तों अगर आपके पास ये पुराने इस तरीके के स्पीकर हैं तो आप इसको इस डिवाइस के थ्रू ही कनेक्ट कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड मैं बता देता हूँ आपको किस तरीके से ये आपको कनेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स आप जो ये साउंड बार दे, देख रहे हैं, ये जो है मैंने खुद ही बनाया है। एक मेरे पास में ये आई बॉल का बूफर और इसके साथ में चार छोटे स्पीकर थे। ये आई बॉल का जो तरंग मॉडल आता है ये वो है, ये जो आप इमेज देख रहे हैं। और इसमें जो ये पुराना मॉडल है तो इसके साथ में ना ब्लूटूथ है और ना इसमें डिजिटल ऑडियो इनपुट दिया गया है, तो मैं इसको टीवी के साथ में कनेक्ट नहीं कर पा रहा था। ये पूरा साउंड बार मैंने जिसके साथ में चार स्पीकर आए थे उनसे मैंने ये साउंड बार खुद ही बनाया है। तो चलिए मैं इसको कनेक्ट करके आपको इससे दिखाता हूँ कि किस तरीके से जो है ये डिवाइस को हम इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पहले मेरे टीवी की पिक्चर देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप यहाँ देखिए कि यहाँ पर कोई भी जो है three point five M M output नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर मैं अपना headphone कनेक्ट नहीं कर सकता, कोई भी एक्सटर्नल स्पीकर नहीं कनेक्ट कर सकता। और आप यहाँ पर देखिए एक छोटा सा ये जो आउटपुट दिख, आपको दिख रहा है डिजिटल ऑडियो आउटपुट। तो इस यहाँ पर हम जो है इसकी केबल को जो साथ में केबल है वो उसको अटैच करेंगे और फिर उसका डिवाइस के थ्रू इसको जो है हम स्पीकर को इसमें कनेक्ट करेंगे। फिर देखते हैं हम इसका कैसा साउंड आता है। तो चलिए दोस्तों मैं पूरे कनेक्शन इसके कर देता हूँ। और आप जो यहाँ पर स्पीकर में देख रहे हैं कि यहाँ पर इस टाइप का कोई भी इनपुट नहीं दिया गया है, तो इनमें स्पीकर को जो है टीवी के साथ कनेक्ट नहीं कर सकता, लेकिन इस डिवाइस को यूज़ करके मैं इसको इसमें यूज़ कर पाऊंगा। तो चलिए मैं पहले इसके कनेक्शन कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप जो ये साउंड बार देख रहे हैं इसमें चार स्पीकर हैं। इसी के साथ में जो मेरा ये आई बॉल का जो सिस्टम था इसके साथ में चार स्पीकर थे, वही मैंने इसमें साउंड बार में लगा रखे हैं। जो चार इसमें स्पीकर लगे हैं उनके जो है ये चार केबल है। तो पहले मैं इनको यहाँ कनेक्ट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स जो डिवाइस के साथ में अडेप्टर आया है उसको मैं यूज़ नहीं करूँगा, अभी मैं दूसरा एक अडेप्टर यूज़ कर रहा हूँ और वो दूसरा अडेप्टर क्यों यूज़ कर रहा हूँ वो भी मैं आपको आगे बता दूंगा। तो यहाँ पर मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ लाइट जल गई है, डिवाइस ऑन हो गई है। और अब जो ये डिजिटल केबल है इसको मैं इसका जो इनपुट ले लेता हूँ टीवी से। टीवी की बैक साइड से जो है मैंने ये डिजिटल ऑडियो इनपुट ले लिया है और अब मैं इसको इस पोर्ट में यहाँ पर इसके लगा देता हूँ। और अब जो यहाँ पर आर सी ए आउटपुट दिया गया है तो अभी इसने जो है यहाँ से डिजिटल इनपुट ले लिया टीवी से और यहाँ पर जो है आर सी ए आउटपुट दे दिया। तो हमारे जो इस तरीके की जो केबल होती है वो हम यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके के ये कनेक्शन हो गया और अब इसको जो है मैं स्पीकर में लगा देता हूँ। तो यहाँ जो है ये स्पीकर में लग जाएगा। तो फ्रेंड्स सारे जो है कनेक्शन मैंने कर दिए हैं और अब मैं इसमें अपनी वीडियो प्ले करके दिखाऊंगा जिससे कि कॉपीराइट क्लेम भी ना आए।
साथ ही दबाइए बेल के आइकॉन को ताकि हमारे लेटेस्ट अपडेट।
तो फ्रेंड्स अभी जो साउंड है वो आ रहा है, जो टीवी के इंटरनल स्पीकर है वहीं से ये साउंड आ रहा है। तो पहले मैं जो है साउंड आउटपुट चेंज कर देता हूँ टीवी का। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये ऑप्टिकल आउटपुट दिया गया है तो मैं इसको सिलेक्ट करूँगा।
माइक को फ्रेंड्स मैं इसके पास लेकर जाता हूँ। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि जो स्पीकर थे इससे आसानी से इस डिवाइस के थ्रू जो है टीवी से कनेक्ट हो गया और जो टीवी का साउंड था वो मेरे अभी साउंड बार में आ रहा था। जब ये डिवाइस नहीं थी तो मैं इसको जो है कनेक्ट नहीं कर पा रहा था। एक तो मैंने ये अपना आपको साउंड बार दिखाया और एक जो मेरे पास में इंटेक्स का स्पीकर है वो भी मैं आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ कि वो भी किस तरीके से वर्क करेगा। और ये साउंड बार भी दोस्तों मैंने खुद ही बनाया है। जो नॉर्मल से ही स्पीकर थे, बस मैंने उनको एक ऐसी लकड़ी के कैबिनेट बना के उसमें फिट कर दिया तो ये साउंड बार का लुक दे रहा है। टीवी के नीचे लगकर ये काफ़ी अच्छा लुक आता है इसका, इसलिए मैंने ये बनाया। तो मैं नॉर्मल से जो स्पीकर है मेरे पास में इंटेक्स के वो भी मैं आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ इस डिवाइस और इस टीवी के थ्रू, तो वो भी जो है अच्छी तरीके से वर्क करते हैं। तो ये तो सारे कनेक्शन एक से रहेंगे। जो टीवी से इसमें आउटपुट आ रहा है वो भी सेम आ रहा है और जो यहाँ पर ये अभी इसमें जो केबल है और वो जो है मैं इंटेक्स के जो स्पीकर है नॉर्मल से उसमें मैं कनेक्ट कर दूंगा और इस डिवाइस के थ्रू जो आउटपुट आ रहा है वो भी मैं इसमें कनेक्ट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स इन स्पीकर के भी जो है मैंने कनेक्शन कर दिया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ माइक बिल्कुल ले जाकर साथ में कि ये किस तरीके से नॉर्मल से स्पीकर भी इसमें टीवी के साथ कनेक्ट हो चुके हैं।
आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले।
Hello friends, welcome back to your channel technical show time. दोस्तों आज मेरे पीछे आप जो ये बॉक्स देख रहे हैं इसमें एल जी का पचपन इंच फोर के एल ई डी टीवी है।
टीवी है।
फ्रेंड अभी आपने देखा कि ये नॉर्मल से स्पीकर को भी मैंने इसमें टीवी के साथ में कनेक्ट कर दिया और इसके साथ में जो है आप हेडफोन को भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से आपको हेडफोन कनेक्ट करना है। तो हेडफोन कनेक्ट करने के लिए दोस्तों हमें इस तरीके का कनेक्टर चाहिए होता है। ये मैंने इसको ठीक किया, थोड़ा ख़राब हो गया था। तो आप देख सकते हैं कि दो आर सी आउटपुट है और यहाँ पर जो एक इनपुट दिया गया है three point five M M jack का। तो हम जो है इस डिवाइस को इसमें इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे। और मेरे पास में एक ये हेडफोन है वायर्ड वाला, तो वो इसमें इसके साथ में कनेक्ट कर देता हूँ इसको। इस तरीके से जो है हम इसको हेडफोन को यहाँ कनेक्ट कर सकते हैं। और अब मैं दिखा देता हूँ उसका हेडफोन का भी साउंड जो है आपको इसमें सुनाई देगा।
चैनल को साथ ही दबाइए बेल के आइकॉन को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले।
तो ये माइक के पास मैंने हेडफोन को रख दिया है, तो आप जो है साउंड सुन पा रहे होंगे।
करते हैं और जानते हैं क्या क्या फीचर इस टीवी में दिए गए हैं।
तो कोई सा भी टीवी हो जिसमें डिजिटल ऑप्टिकल ऑडियो आउटपुट दिया गया है और three point five M M jack का जो आउटपुट है वो वहाँ पर नहीं दिया गया है, तो आप इस तरीके से जो है अपने टीवी के साथ एक्सटर्नल स्पीकर और हेडफोन को भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि मैंने जो इस डिवाइस के साथ में अडेप्टर आया था वो मैंने क्यों यूज़ नहीं किया।
एक्चुअली इसका जो डिवाइस है ये इसको डी सी फाइव वोल्ट की सप्लाई चाहिए। यहाँ पर लिखा हुआ है डी सी फाइव वोल्ट, लेकिन इसकी जो पैकिंग है इसकी पैकिंग पर यहाँ पर लिखा हुआ है टू पॉइंट फाइव वोल्ट की सप्लाई चाहिए। और इसका जो अडेप्टर है इसके बाहर भी यहाँ पर डी सी फाइव वोल्ट का आउटपुट यहाँ दिया गया है, लेकिन जो मैंने आउटपुट इसका जब इसको लगाकर चेक किया तो ये जो है वर्क नहीं कर रहा था। तो फिर मैंने जब इसका मीटर मल्टीमीटर से इसका जो आउटपुट चेक किया तो वो टू वोल्ट का आउटपुट दिखा रहा था, तो इस वजह से जो ये डिवाइस नहीं चल पा रही थी। मुझे लगा कि ख़राब है, तो फिर मैंने जो था ये एक फाइव वोल्ट का दूसरा अडेप्टर मेरे पास में रखा हुआ था तो उसको मैंने यूज़ किया और ये डिवाइस जो था वर्क कर रही थी। अब फ्रेंड्स मुझे ये समझ नहीं आया कि इसके मैन्युफैक्चरर ने इसको ऐसा क्यों किया है कि बॉक्स पर इसके कुछ लिखा है, इसके डिवाइस पर यहाँ कुछ लिखा है और जो अडेप्टर दिया है वो किसी और पावर का दिया गया है, या पता नहीं जो इसके साथ में जो अडेप्टर है वो डिफेक्टिव हो, किसी वजह से कुछ रॉन्ग अडेप्टर इसमें आ गया है या वो डिफेक्टेड है तो फाइव वोल्ट की सप्लाई नहीं दे पा रहा है, वो पता नहीं कर पाया मैं। बस मैंने ये चेक किया कि वो टू वोल्ट का आउटपुट दे रहा है, तो जिसकी वजह से वो इस डिवाइस को ऑन नहीं कर पा रहा था। तो फ्रेंड्स आपने ये तो जान लिया ये डिवाइस किस काम आ सकती है। अब मैं इसकी एक प्रॉब्लम के बारे में आपको बता देता हूँ। तो यहाँ दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जो टीवी है वो जो डिजिटल ऑडियो आउटपुट जनरेट करता है तो उसको हम जो है टीवी के रिमोट से कंट्रोल नहीं कर सकते, क्योंकि जो डिजिटल केबल होती है उसमें दोस्तों जो है एक लाइट के थ्रू म्यूजिक ट्रांसफर होता है, उसमें कोई भी वायर नहीं होती है, उसमें एक फाइबर के जरिए सिर्फ लाइट को ट्रांसफर किया जाता है और उस लाइट के थ्रू जो है म्यूजिक को म्यूजिक का आउटपुट दिया जाता है। तो उसको जो है टीवी के किसी भी सॉफ्टवेयर के जरिए हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। उसके लिए जो आपका ये सिस्टम है, आपके पास जो स्पीकर है इसका रिमोट होना चाहिए। आप रिमोट के जरिए ही या फिर उसमें जो वॉल्यूम प्लस माइनस के जो नोब होती हैं उनके जरिए ही आप वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं। टीवी के रिमोट से आप उसके वॉल्यूम को कंट्रोल नहीं कर सकते। टीवी जो है डिजिटल ऑप्टिकल आउटपुट में एक फिक्स ऑडियो जनरेट करता है जो हमारे सिस्टम को ट्रांसफर होता है और उसको सिर्फ सिस्टम के रिमोट से ही कंट्रोल किया जा सकता है, वो टीवी के रिमोट से कंट्रोल नहीं कर सकते। तो इसमें एक झंझट ये हो गया कि हमें तीन तीन रिमोट कंट्रोल रखने पड़ेंगे, एक डिश टीवी का रिमोट कंट्रोल और एक टीवी का रिमोट कंट्रोल और एक ऑडियो सिस्टम का रिमोट कंट्रोल। तो इसमें ये प्रॉब्लम आ, मिली। तो फ्रेंड्स अभी जो मैंने इंटरनल स्पीकर सेलेक्ट किया हुआ है तो देखिए मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने वॉल्यूम को प्लस माइनस यहाँ पर आ, मेरा जो वॉल्यूम है प्लस माइनस हो रहा है, लेकिन जैसे ही जब मैं डिजिटल ऑप्टिकल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ तो फिर यहाँ पर जो है ये वॉल्यूम ऑप्शन जो है वो डिसेबल हो जाता है। ये डिवाइस की प्रॉब्लम नहीं है ना ये टीवी की प्रॉब्लम है, लेकिन ये जो डिजिटल ऑप्टिकल जो टेक्नोलॉजी है ये इसी की प्रॉब्लम है, जो लाइट के थ्रू एक फिक्स साउंड को ट्रांसफर किया जाता है और उसको जो है टीवी के रिमोट से कंट्रोल नहीं किया जा सकता। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस डिवाइस की प्राइस के बारे में। तो मार्केट में जो है इस डिवाइस का करीब three hundred four hundred rupees में ये मिल जाता है। इसके साथ में आपको एक अडेप्टर मिल जाएगा। इसके तीन मॉडल आते हैं। आप ये देखिए जो पिक्चर देख रहे हैं, ये पहले पिक्चर में आप देखिए ये डिवाइस और एक इसके साथ में जो है इस तरीके की एक यू एस बी केबल मिल जाती है, जिसके थ्रू आप कोई भी किसी भी फाइव वोल्ट के अडेप्टर से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। दूसरा, आप ये जो मॉडल देख रहे हैं जो मेरे पास है, इसके साथ में जो एक फुल अडेप्टर दिया गया है, लेकिन वो किसी काम का नहीं है, तो उसके लिए मुझे दूसरा अडेप्टर लेना पड़ा। अब ये नहीं मालूम कि ये सारे ही मॉडल में ऐसा होगा या सिर्फ इस पीस के साथ में ऐसा निकला है। और तीसरा ये मॉडल जो आप देख रहे हैं ये करीब सत्रह सौ रुपये का, करीब सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ का ये मिलता है और इसमें कुछ ख़ास नहीं है, सिर्फ एक ब्रांड का फ़र्क है। और इसके साथ में जो है आपको कनेक्टर नहीं लेना पड़ेगा। इसके अंदर जो है three point five M M का आउटपुट भी दिया गया है, तो आप headphone को डायरेक्टली कनेक्ट कर पाएंगे बिना कनेक्टर के। तो इस पैकेट के साथ में दोस्तों आपको एक ये इसका एक यूज़र मैनुअल मिलता है और एक ही इसमें आपको ये डिवाइस मिल जाती है और आपको एक जो है ये अडेप्टर मिल जाता है। बस इसमें तीन ही चीज़ें मिलती हैं। और इसके साथ में जो है डिजिटल ऑडियो केबल या कोई भी आर सी ए केबल नहीं मिलती है, किसी भी तरह का कोई कनेक्टर नहीं मिलता है, तो वो आपको अपने पर्सनली परचेज करना पड़ेगा। तो टीवी से और इस डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए डिजिटल केबल जो है ये डिजिटल केबल आती है और इसको इस तरीके के पैकेट में ये आई थी और ये करीब हंड्रेड रुपीज़ की मुझे एक्स्ट्रा से इसको परचेज करना पड़ा था। तो आपको एक ये डिवाइस और एक इसके साथ में आपको ये एक वायर भी परचेज करनी पड़ेगी। तो करीब दोस्तों ये थ्री फिफ्टी की ये डिवाइस थी और करीब हंड्रेड रुपीज़ की ये आ, मैंने केबल परचेज की, तो करीब फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ मैंने इसके लिए खर्च किए। तो दोस्तों मार्केट में करीब ये four hundred five hundred rupees में दोनों चीज़ें मिल जाती हैं, लेकिन अमेज़न पर जो है ये रुपीज़ में थ्री नाइन्टी वन रुपीज़ में आ, मिल रही है। तो उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहां से उसे परचेज कर सकते हैं। उसके साथ में ये डिवाइस और ये केबल भी आपको कॉम्प्लीमेंट्री इसमें फ्री मिल रही है। और दोस्तों आपको जो इसका जो महंगा वाला मॉडल है जो करीब सत्रह सौ रुपये का है, जिसमें headphone आउटपुट भी दिया गया है, तो आप उसको परचेज ना करें। तो उसमें सिर्फ जो है three point five M M का एक headphone आउटपुट ही एक्स्ट्रा दिया गया है, बाकी उसमें ऐसा कुछ खास नहीं है। तो उसके लिए आप ये थर्टी फोर्टी रुपीज़ का ये कनेक्टर मिल जाता है, इसको कनेक्ट करिए और इसमें headphone को आप कनेक्ट कर सकते हैं और बिना मतलब में उसमें सत्रह सौ रुपये एक्सपेंस करने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स अमेज़न से जिन कस्टमर ने ये डिवाइस परचेस की उन्होंने वहाँ पर उसका रिव्यू किया है, कुछ रिव्यू में लिखा है, आप ये इमेजेस देख रहे हैं, ये कुछ कस्टमर ने लिखा है कि जो एच डी चैनल होते हैं उसका ये डिवाइस साउंड सपोर्ट नहीं करती है, लेकिन ये बिल्कुल ही साउंड सपोर्ट करती है, मैंने खुद चेक किया है। लेकिन उसमें जो है हमें एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना पड़ता है, मैं वो आपको दिखा देता हूँ कि आप टीवी की साउंड सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ जब आप साउंड सेटिंग में आएंगे और यहाँ पर डिजिटल ऑप्टिकल आउटपुट को आप सेलेक्ट कर लेंगे, तो यहाँ पर जो डिजिटल साउंड आउट है उसको पी सी एम पे सिलेक्ट करना है आपको। अगर आप ऑटो पे रखेंगे तो फिर जो है एच डी चैनल के जो साउंड है वो आपको नहीं आएगा, और इसमें पी सी एम आप सिलेक्ट कर देंगे तो एच डी चैनल का एच डी चैनल का साउंड आपको सुनाई देने लगेगा। तो या तो जो है आप टीवी की साउंड सेटिंग में जाकर पीसीएम मोड सेलेक्ट कर दीजिए, या फिर आप जो आपका सेट टॉप बॉक्स है उस सेट टॉप बॉक्स की साउंड सेटिंग में जाकर आप उसमें जो साउंड आउटपुट है उस, उसको आप पीसीएम में सेलेक्ट कर दीजिए। तो एचडी चैनल और नॉर्मल चैनल दोनों के ही जो साउंड है वो आपको प्रॉपर तरीके से इस टीवी में सुनने को मिलेगा इस डिवाइस के थ्रू। तो जो भी कस्टमर ने परचेस करके ये रिव्यू लिखा है उन्होंने शायद ये ऑप्शन नहीं देखा होगा, इसलिए उनको H D sound H D channel का साउंड सुनने को नहीं मिला। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।